नमस्कार, rajesh sir classes में आपका स्वागत है। Science class 9 chapter 3 परमाणु एवं अणु पार्ट 1। इस वीडियो में परमाणु पर प्राचीन काल के दार्शनिकों एवं वैज्ञानिकों के विचार, डाल्टन का परमाणु सिद्धांत, रासायनिक संयोग के नियम, परमाणु की परिभाषा, परमाणु कितने बड़े होते हैं, परमाणु का द्रव्यमान जैसे महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करूंगा। तो देखिए, पहली टॉपिक परमाणु पर प्राचीन काल के दार्शनिकों एवं वैज्ञानिकों के विचार। प्राचीन काल से ही वैज्ञानिक और दार्शनिक द्रव्य की सूक्ष्म संरचना के विषय में कल्पना करते रहे, जिसमें एक महत्वपूर्ण नाम भारतीय दार्शनिक महर्षि कणाद का है। उन्होंने परमाणु के बारे में एक बहुत सुव्यवस्थित विचार दिया, तो उसको देखा जाए। भारतीय दार्शनिक महर्षि कणाद के अनुसार यदि हम द्रव्य को विभाजित करते जाएं तो हमें छोटे-छोटे कण प्राप्त होते जाएंगे तथा अंत में एक सीमा आएगी जब प्राप्त कण को पुनः विभाजित नहीं किया जा सकेगा, अर्थात वह सूक्ष्मतम कण अविभाज्य रहेगा। इस अविभाज्य सूक्ष्मतम कण को ही उन्होंने परमाणु कहा। महर्षि कणाद कहते हैं कि यदि हम द्रव्य को क्या करते जाएं, विभाजित करते जाएं, तो वो छोटे-छोटे कणों में विभक्त होता जाएगा। अंत में एक सीमा ऐसी आएगी को उसे पुनः विभाजित नहीं कर पाएंगे। तो उसको उन्होंने इस सूक्ष्मतम अविभाज्य कण को ही उन्होंने परमाणु का नाम दिया। लगभग इसी समय ग्रीक दार्शनिक डेमोक्रिटस एवं ल्यूसिपस ने भी महर्षि कणाद के अनुसार ही अपने विचार प्रस्तुत किए। ये सभी सुझाव दार्शनिक विचारों पर आधारित थे। इन विचारों की वैधता सिद्ध करने के लिए उस समय कोई प्रायोगिक कार्य नहीं हुए। डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। सन 1808 में जॉन डाल्टन ने द्रव्य की संरचना के संबंध में एक सुव्यवस्थित विचार प्रस्तुत किया, जिसे डाल्टन का परमाणु सिद्धांत कहते हैं। सन 1808 में जॉन डाल्टन ने द्रव्य की संरचना के संबंध में एक सुव्यवस्थित विचार प्रस्तुत किया, जिसे डाल्टन का परमाणु सिद्धांत या डाल्टन का परमाणुवाद कहते हैं। डाल्टन के सिद्धांत के अनुसार सभी द्रव्य परमाणुओं से निर्मित होते हैं जो रासायनिक अपक्रिया में भाग लेते हैं।
डाल्टन साहब कहते हैं सभी द्रव्य परमाणुओं से निर्मित होते हैं जो रासायनिक अपक्रिया में भाग लेते हैं। दूसरा है परमाणु अविभाज्य सूक्ष्मतम कण होते हैं जो रासायनिक अपक्रिया में न तो सृजित होते हैं न ही उस उनका विनाश होता है। परमाणु अविभाज्य यानी विभाजित न होने वाला सूक्ष्मतम कण होते जो रासायनिक अपक्रिया में न तो सृजित होते, उनका सृजन नहीं कर सकते और न तो उनका आप विनाश कर सकते हैं। दिए गए तत्व के सभी परमाणुओं का द्रव्यमान एवं रासायनिक गुणधर्म समान होते हैं। दिए गए तत्व के सभी जितने तत्व हैं उन किसी तत्व के सभी परमाणुओं का द्रव्यमान एवं रासायनिक गुणधर्म क्या होता है, एक समान होता है। भिन्न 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 तत्वों के परमाणुओं के द्रव्यमान एवं रासायनिक गुणधर्म भिन्न भिन्न होते हैं, यानी अलग अलग तत्वों के परमाणुओं के द्रव्यमान एवं रासायनिक गुणधर्म क्या होंगे, अलग अलग होंगे। भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु परस्पर छोटी पूर्ण संख्या के अनुपात में संयोग कर यौगिक बनाते हैं। भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु परस्पर छोटी पूर्ण संख्या के अनुपात में संयोग कर यौगिक बनाते हैं। जैसे एक संबंध है एक, यानी जैसे एच टू ओ है तो इसमें टू संबंध है वन का अनुपात है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का। ऐसे जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड तो वन संबंध है वन, तो उनके कहने का मतलब है कि पूर्ण संख्या के अनुपात में ये संयोग कर यौगिक बनाते हैं। और छठवां है किसी भी यौगिक में परमाणुओं की सापेक्ष संख्या एवं प्रकार निश्चित होते हैं, यानी किसी भी यौगिक में परमाणु की जो सापेक्ष संख्या होती है एवं प्रकार वो क्या होता है, निश्चित होता है। रासायनिक संयोजन के नियम। सभी प्रकार के यौगिक दो अथवा दो से अधिक तत्वों के परमाणुओं के संयोजन से बनते हैं। हम जानते हैं जो भी यौगिक बनते हैं दो अथवा दो से अधिक तत्वों के परमाणुओं के परस्पर संयोजन से बनते हैं। लवाजिए एवं प्राउस ने बहुत अधिक प्रायोगिक कार्यों के पश्चात यह देखा कि सभी रासायनिक अपक्रियाएं कुछ सामान्य नियमों का पालन करती हैं। इन नियमों को ही रासायनिक संयोजन का नियम कहते हैं। लवाजिए एवं प्राउस ने बहुत अधिक प्रायोगिक कार्य किया और उसके पश्चात देखा जो भी रासायनिक अपक्रियाएं हैं कुछ सामान्य नियमों का पालन करती हैं और इन नियमों को ही रासायनिक संयोजन का नियम कहते हैं।
लवाइजिए एवं प्राउस्ट ने दो रासायनिक संयोजन के नियम का प्रतिपादन किया। तो पहला नियम है द्रव्यमान संरक्षण का नियम। द्रव्यमान संरक्षण का नियम, इस नियम के अनुसार द्रव्य अविनाशी है। द्रव्य क्या है? अविनाशी है, अर्थात द्रव्य को न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही इसको नष्ट किया जा सकता है। अतः किसी भी रासायनिक अपक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों के कुल द्रव्यमान अपक्रिया के बाद भी उतना ही रहता है जितना कि अपक्रिया के पूर्व, जितना कि अपक्रिया के पूर्व। यानी यदि किसी रासायनिक अपक्रिया में जो अभिकारक भाग लेते हैं, जो उत्पाद बनते हैं, तो अभिकारक का द्रव्यमान और उत्पाद का द्रव्यमान क्या होता है? एक समान रहता है। दूसरा नियम है स्थिर अनुपात का नियम। दूसरा नियम क्या है? स्थिर अनुपात का नियम। तो देखिए स्थिर अनुपात का नियम, इस नियम के अनुसार प्रत्येक यौगिक चाहे वह किसी भी विधि से बनाया गया अथवा किसी भी स्रोत से प्राप्त किया गया हो, तत्वों के द्रव्यमान सदैव एक निश्चित अनुपात में ही विद्यमान होते हैं। इस नियम के अनुसार प्रत्येक यौगिक चाहे वह किसी भी विधि से बनाया गया हो अथवा किसी भी स्रोत से प्राप्त किया गया हो, तत्वों के द्रव्यमान सदैव एक निश्चित अनुपात में ही विद्यमान होते हैं। जल एच टू जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन के द्रव्यमान का अनुपात सदैव एक संबंध आठ ही रहेगा, चाहे जल किसी भी स्रोत से प्राप्त हो या किसी विधि से बनाया गया हो, इनका जो अनुपात होगा वह एक संबंध आठ ही रहेगा। तो यही है स्थिर अनुपात का नियम। डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार परमाणु की परिभाषा। किसी तत्व का वह सूक्ष्मतम कण जो रासायनिक अपक्रिया में भाग ले सकता है उस तत्व का परमाणु कहलाता है। किसी तत्व का वह सूक्ष्मतम कण जो रासायनिक अपक्रिया में भाग ले सकता है उस तत्व का परमाणु कहलाता है। अब बात आती है परमाणु कितने बड़े होते हैं। बात आती है कि ये जो परमाणु होते हैं वो कितने बड़े होते हैं, इस पर चर्चा हो। परमाणु इतने छोटे होते हैं कि हम जितनी भी वस्तुएँ देखते हैं उनसे तुलना करने की कल्पना ही नहीं कर सकते हैं। लाखों परमाणुओं को एक चट्टे के रूप में यदि एक के ऊपर एक रखा जाए तो बड़ी मुश्किल से कागज के एक सीट जितनी पतली परत बन सकती है। अब आप अनुमान लगाइए कि परमाणु कितने छोटे होते हैं। अब बात आती है कि जो परमाणु होते हैं उनकी त्रिज्या कैसे मापते हैं। तो परमाणु की त्रिज्या को नैनोमीटर में मापा जाता है। परमाणु की जो त्रिज्या है वो नैनोमीटर में मापा जाता है। एक नैनोमीटर बराबर होता है दस घाते ऋण नौ मीटर। ये हम इसको ये ऐसे लिख सकते हैं वन अपान दस घाते नाइन मीटर, यानी एक बटे एक पर नौ शून्य का ये भाग माँ भाग। अब अनुमान लगाइए कि परमाणु कितने छोटे होते हैं। अब आते हैं कुछ जैसे हाइड्रोजन है, रेत के कण हैं, जल अणु हैं, इनकी साइज कितनी होती है। तो हाइड्रोजन के परमाणु का जो आकार कितना बड़ा होता है, उसको साइज जो होती है दस घाते दस मीटर, जल का अणु दस घाते ऋण नौ मीटर, हीमोग्लोबिन अणु दस घाते ऋण आठ मीटर, रेत का जो कण होता है उसकी साइज कितनी होती है, यानी कह लेंगे डायमीटर व्यास जो होता है दस घाते ऋण चार मीटर, चींटी जो होती है दस घाते ऋण तीन मीटर, सेब जो होता है दस घाते ऋण एक मीटर। परमाणु द्रव्यमान। परमाणु द्रव्यमान की संकल्पना डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के साथ ही उत्पन्न हुई कि किसी तत्व के सभी परमाणु एक समान द्रव्यमान के होते हैं, क्योंकि डाल्टन के परमाणु सिद्धांत में बताया गया है कि किसी तत्व के सभी परमाणु एक समान द्रव्यमान के होते हैं। उसी समय परमाणु द्रव्यमान की संकल्पना का विचार आया। उस समय परमाणु का द्रव्यमान ज्ञात करने की कोई विशिष्ट विधि उपलब्ध न थी, अतः प्रारंभ में हाइड्रोजन को मानक मानकर परमाणु द्रव्यमान की परिभाषा इस प्रकार दी गई। किसी किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है जो यह प्रदर्शित करती है कि उस तत्व का एक परमाणु हाइड्रोजन के एक परमाणु से कितना गुना है। किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है जो यह प्रदर्शित करती है कि उस तत्व का एक परमाणु हाइड्रोजन के एक परमाणु से कितना गुना है। इसका मतलब यदि किसी तत्व के परमाणु का द्रव्यमान दस है तो इसका अर्थ हुआ वो हाइड्रोजन के परमाणु का दस गुना है। इसी पर कुछ समय बाद कुछ समय बाद ऑक्सीजन को मानक मानकर परमाणु द्रव्यमान की परिभाषा इस प्रकार दी गई। जब कुछ समय बीता तो बर्जिलियस ने ये तो डाल्टन ने कहा था, लेकिन वर्जिलियस ने ऑक्सीजन को मानक माना। तो ऑक्सीजन को मानक मानकर परमाणु द्रव्यमान की परिभाषा इस प्रकार दी गई। किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है जो यह प्रदर्शित करती है कि उस तत्व का एक परमाणु ऑक्सीजन के एक परमाणु के एक बटे सोलह से कितने गुना है। किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है जो यह प्रदर्शित करती है कि उस तत्व का एक परमाणु ऑक्सीजन के एक परमाणु से परमाणु के एक बटे सोलह से कितने गुना है। जैसे जैसे परमाणु द्रव्यमान का प्रायोगिक निर्धारण अधिक सूक्ष्म एवं शुद्ध होता गया, इन दोनों प्रकार के पैमानों में उत्पन्न भ्रम बढ़ता गया। जैसे जैसे परमाणु द्रव्यमान का प्रायोगिक निर्धारण अधिक सूक्ष्म एवं शुद्ध होता गया, इन दो प्रकार के पैमानों से उत्पन्न भ्रम क्या बढ़ता गया। वर्ष 1961 में IUPAC International Union of Pure and Applied Chemistry द्वारा एक नवीन मानक स्वीकृत किया गया, जिसमें कार्बन तत्व के सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध एक समस्थानिक जिसका परमाणु द्रव्यमान बारह दशमलव जीरो जीरो परमाणु द्रव्यमान मात्रक atomic mass unit R A M U निर्धारित किया गया। 1961 में I U P A C International Union of Pure and Applied Chemistry का एक संगठन है के द्वारा एक नवीन मानक स्वीकृत किया गया है, जिसमें कार्बन तत्व के सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध एक समस्थानिक जिसका परमाणु द्रव्यमान बारह दशमलव शून्य शून्य परमाणु द्रव्यमान मात्रक परमाणु द्रव्यमान मात्रक atomic mass unit R A M U निर्धारित किया गया। अब इसके अनुसार देखिए परिभाषा क्या है। अतः परमाणु द्रव्यमान की आधुनिक परिभाषा के अनुसार किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है जो यह प्रदर्शित करती है कि तत्व के एक परमाणु का द्रव्यमान कार्बन बारह के एक परमाणु के द्रव्यमान के एक बटे बारह से कितने गुना है। किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है जो यह प्रदर्शित करती है कि तत्व के एक परमाणु का द्रव्यमान कार्बन बारह के एक परमाणु के द्रव्यमान के एक बटे बारह से कितने गुना है। नमस्कार।